हाय एवरीवन, आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जो चर्चा करेंगे, झारखंड हाई स्कूल टीचर जो नियुक्ति हो रही थी, जो 2016 से संबंधित है, उसी पर हम लोग आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि जो state merit list, सारी नियुक्तियां पूरी होने के बाद आयोग का state merit list supreme court के ऑर्डर के अनुसार जारी किया गया था, ये आयोग का कहना था। लेकिन इसमें भी बहुत सारे विवाद थे, जो अंक जारी किए गए, बहुत सारे छात्रों का ज्यादा अंक आया लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। इसके अलावा कट ऑफ मार्क्स से संबंधित बहुत सारे उसमें छात्रों की नाराजगी थी, जिस पर हाईकोर्ट में इसकी सुनवाई चल रही है। क्या क्या आखिर सुनवाई हुई, आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। जो भी छात्र हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा। साथ ही जो छात्र आने वाली परीक्षा के लिए Jharkhand high school teacher, JET exam, NET exam और अन्य परीक्षाओं के लिए तैयारी करना चाहते हैं, अभी स्पेशल महा ऑफर चल रहा है दिवाली के स्पेशल, इसमें 40% आप डिस्काउंट मिल रहा है, जिससे कि आप मिनिमम फीस पर आप सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि टीजीटी के लिए, जेट के लिए जो है जल्दी वैकेंसी आने वाला है, तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। जो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है इस पर आप कांटेक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं। साथ ही जेटेट के लिए जो नया बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं, जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। अभी आपको इसमें शुरू से जीरो से लेकर आपका जो भी हायर जो सिलेबस में सारी चीजें हैं वो आपको सारी चीजें पढ़ाई जाएगी। अभी इसमें ज्वाइन करते हैं तो वन टू फाइव के लिए मात्र आपका 1049 और सिक्स टू एट के लिए मात्र जो है आपका 1149 में आपका कंप्लीट तैयारी हो जाएगी। जो नंबर दिया हुआ है इस पर आप कांटेक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं। आइए हम लोग जो अपडेट है उससे संबंधित बात करते हैं। आप देख सकते हैं कि जो नियुक्ति प्रक्रिया बहुत लंबे समय से हाई स्कूल की चल रही है। सितंबर में, सितंबर 2024 में फाइनली जो है आयोग का कहना है कि हमने नियुक्ति प्रक्रिया पूरा कर लिया। इसके बाद स्कोर कार्ड जारी किया गया अभ्यर्थी का, फिर state merit list जारी किया गया जो कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश था, आयोग ने अपने अनुसार इसको जारी किया। लेकिन इसमें भी बहुत सारे विवाद हुए और ये विवाद जो चला गया हाईकोर्ट, और उसी में इसकी सुनवाई की जा रही थी। हाईकोर्ट में जो मामला गया मीना कुमार, मीना कुमारी और अदर ओ आर वर्सेस जो है स्टेट ऑफ झारखंड के बीच में ये मामला गया। जो सुनवाई चल रही थी उसमें बहुत सारी बातें सामने आई कि जैसे कि जो मेरिट, state merit list या स्कोर कार्ड जारी किया गया अभ्यर्थियों का, उसमें बहुत सारे जो मामले थे कि जैसे कि बहुत सारे छात्रों का अंक ज्यादा आया था लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ।
जो छात्र का मार्क्स जारी किया गया, दूसरे छात्र का कम अंक में सिलेक्शन हो गया, लेकिन कुछ छात्रों का सिलेक्शन नहीं हो पाया, उनसे ज्यादा अंक होते हुए भी। तो हमने आपको मौखिक में भी बताया था कि जब आयोग में सब चीज का पता करने गए गए थे तो वहां के मेंबर जो उनका कहना था कि जब ये ये मामला उस समय का हो रहा है जब डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है सिलेक्शन हुआ था, तो उनका कम अंक पर भी उनका सिलेक्शन हो चुका है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ऐसा नहीं हुआ है, ये कहना था उनका मेंबर का। लेकिन उसके लिए लिखित जो है जो आयोग की वेबसाइट पर कुछ भी जारी नहीं किया गया। साथ ही इसमें जो फाइनल कट ऑफ है वो भी नहीं जारी किया गया था। तो बहुत सारे इसके मामले थे। और ये जब मामला सुप्रीम कोर्ट में जो सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर जो जारी किया गया, ये मामला जब हाईकोर्ट में इसकी सुनवाई की गई, जो केस गया, उसके बाद जो है हाईकोर्ट ने सरकार और जेएसएससी को निर्देश दिया था कि जितने भी छात्रों का सिलेक्शन है, ध्यान रखिएगा इसमें एक चीज और नहीं बताया गया कि कितने कुल छात्रों का चयन हुआ, सत्रह हजार से ज्यादा पद था, और कुल कितने जो सीट है वो खाली किस किस सब्जेक्ट में किस किस कैटेगरी में रह चुकी है, ये सब भी जानकारी नहीं दिया गया। और वही चीज हाईकोर्ट के द्वारा मांगा गया था जो कि 24 अक्टूबर तक ये जमा करना था। जैसा कि आपको पता है जेएसएससी जितना लेट करता है फिर लेट किया गया, और जो 24 अक्टूबर को फाइनली सुनवाई हुई, कल जो सुनवाई हुआ, कल के सुनवाई में वही चीज मामला सामने आया। जो जेएसएससी है, जो सरकार है, अपने ओर से जो चीजें हाईकोर्ट के द्वारा मांगी गई थी वो प्रस्तुत नहीं किया गया। सारे अभ्यर्थी, जैसा कि हमने आपको अपडेट भी कराया था कि जिन जिन अभ्यर्थियों को लग रहा है कि उनके मार्क्स ज्यादा है, कुछ गड़बड़ी हुई है, आप वहां पर केस कीजिए, उसकी सुनवाई की जाएगी। सभी अभ्यर्थी जिन्होंने केस किया था, मीना कुमारी से लेकर जितने भी, आप जो हाईकोर्ट है या फिर जो ऑर्डर कॉपी है वहां पर देख सकते हैं, सारे चीज सबमिट कर दिया गया, लेकिन जेएसएससी की ओर से कुछ भी सबमिट नहीं किया गया। इस वजह से जेएसएससी को एक फिर से, मतलब कि हाईकोर्ट ने एक फिर से नया डेट रखा है। अब जो मामले की सुनवाई होगी 21 नवंबर को जो है इसकी सुनवाई की जाएगी। अब फाइनल देखते हैं कि 21 नवंबर को क्या होता है, क्योंकि उस समय भी तो आपको पता होगा कि झारखंड में विधानसभा चुनाव चल रहा है। तेरह और 20 नवंबर को है, दस नवंबर को रिजल्ट आएगा, उसी के बीच में ये डेट रखा गया है। हाईकोर्ट कुछ सोच के ही रखा होगा ये डेट, तो उस दिन देखते हैं क्या होता है। लेकिन हाँ, ये मामला जो है मतलब कि 24 अक्टूबर को कुछ मतलब कल जो है कुछ भी सुनवाई नहीं हो पाया, क्योंकि हाईकोर्ट नो सॉरी जेएसएससी के और जेएसएससी से जो जो मांगा गया था वो प्रस्तुत किया ही नहीं गया, तो आखिर किस आधार पर फैसला करेगा हाईकोर्ट। इसलिए बहुत सारी चीजें जो थी, जो सुनवाई होनी थी वो नहीं हो पाया।
इसके अलावा कोई भी और अपडेट आता है वो आपके साथ हम चर्चा करेंगे। पहले भी हम अभ्यर्थियों को बता चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने, सॉरी हाई कोर्ट ने ये कहा था कि जिन अभ्यर्थियों को लगता है कि उनकी नियुक्ति होनी चाहिए थी, सिलेक्शन होना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाया, तो उसके रिगार्डिंग जो है प्रूफ आपको हाईकोर्ट में सबमिट करना था। और जिन भी अभ्यर्थियों के साथ ऐसा हुआ है उनके साथ जो है न्याय किया जाएगा हाईकोर्ट के द्वारा। क्लियर है? और वो चीजें 24 अक्टूबर को सुनवाई होनी थी, लेकिन ये फिर से एक नया डेट मिल चुका है 21 नवंबर को। अब ये क्यों नहीं सुनवाई हुआ हमने आपको बता दिया है। हाँ, जेएसएससी ने अपना मनमानी किया और जो ये मांगा गया था डिटेल कि कोटिवार और विषयवार कट ऑफ मार्क्स चार्ट के माध्यम से प्रस्तुत करने का निर्देश दिया गया था। कितना कुल सीट खाली रह गया है वो भी बताना था, किस किस सब्जेक्ट में और किस किस कैटेगरी में। साथ ही कितना पदों पर नियुक्ति की गई, कौन कौन से पद पर छात्र नियुक्त हुए हैं, वो सारी डिटेल चार्ट के माध्यम से बताना था, लेकिन वो आयोग ने नहीं बताया। इस वजह से ये सुनवाई नहीं हो पाई। अब नया डेट जो है इक्कीस नवंबर को है, तो प्रतीक्षा करना पड़ेगा। इस बीच फिर से हम एक बार अपडेट करेंगे कि जिन भी अभ्यर्थियों को लग रहा है, क्योंकि कट ऑफ मार्क्स भी आपके साथ हम चर्चा कर चुके हैं और बहुत सारे सब्जेक्ट के कट ऑफ मार्क्स जो है आयोग के वेबसाइट पर भी आपको मिल जाएंगे। आयोग की वेबसाइट पर अगर आप जाइएगा, बहुत सारे छात्र बोलते हैं सर कि मेरा सब्जेक्ट ये है, कैसे हम कंपेयर करें, तो आयोग की वेबसाइट पर आप जाइएगा तो वहां पर आपको कट ऑफ मार्क्स मिलेंगे। आपको जो स्कोर कार्ड आपने डाउनलोड किया होगा या state merit list में जो अंक होगा उससे आप मिला सकते हैं। कैंडिडेट कॉर्नर में जाइएगा तो उसी में आप देखिएगा तो एक कट ऑफ मार्क्स दिखेगा। कट ऑफ मार्क्स में देखिएगा तो यहाँ पर सारा दिया हुआ है। बहुत सारे सब्जेक्ट 26 विषयों में ये हाई स्कूल का परीक्षा हुआ था, लेकिन बहुत सारे सब्जेक्ट का नहीं है, लेकिन जिनका जिनका है सब यहाँ बहुत सारे सब्जेक्ट का दिया हुआ है। जैसे इंग्लिश का है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये सॉरी ये तो आपका पीजीटी है, पीजीटी, फिर आपका यहाँ टीजीटी है, आपका यहाँ हिंदी का TGT 2016, economics, history and civics, ये सब तो डिस्कस किए हुए हैं। रांची हिंदी ये पहले का कट ऑफ है जो डिस्ट्रिक्ट वाइज होता था। ये फिजिकल एजुकेशन का है, संस्कृत का है, COMMERCE का है। सेकंड में जाइएगा तो म्यूजिक का, नागपुरी का, ओरिया का, मुंडारी का, होम साइंस का, कुड़ुक का, जियोग्राफी का, संथाली हो, पंचप्रज्ञा एंड कुरमाली, उन सब का, मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का, बांग्ला का, तो ये सारे जो है कट ऑफ यहाँ पर दिया हुआ है। फिर कुछ और कट ऑफ यहाँ पर दिया हुआ है, मार्क्स ऑफ लास्ट कैंडिडेट जो अलग अलग यहाँ पर दिया है, कुरमाली, कुड़िया वगैरह, तो ये सब का कट ऑफ यहाँ पर दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। ऐसे हमने कट ऑफ का एक वीडियो हमने अलग से बनाया हुआ था, वहां पर भी सारा चर्चा है। बाकी आप यहाँ पर भी मिला सकते हैं कि आपका जो स्कोर कार्ड में जो अंक है और जो आयोग ने जो जारी किया है कट ऑफ मार्क्स उससे ज्यादा तो नहीं है, उसके आधार पर आप मिलाकर आप प्रूफ के तौर पर प्रस्तुत कर सकते हैं। अब बहुत सारे छात्र बोलते हैं सर कि किस तरह से कॉन्टेक्ट करें, तो इसके लिए कोई अलग से कोई पब्लिक डोमेन में नंबर नहीं है कि आप उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप जाकर हाई कोर्ट में ही इसके बारे में पता लगाइए, वहीं पर सारा चीज आपको पता चल जाएगा और किस तरह से क्या क्या करना है। तो ये सारे अपडेट थे जो हमने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर दिया है। जो भी छात्र के साथ ऐसी समस्या है, एक बार उनको फिर से मौका मिल चुका है, जाकर आप इनके रिगार्डिंग सबमिट कर सकते हैं प्रूफ के साथ। तो आज का हम लोग सेशन यहीं पर एंड करते हैं। बहुत सारे छात्र आप बोल रहे हैं सर कि नए वैकेंसी, ये तो चलिए सुनवाई हो रही है, जो भी चीजें हो रही है, नियुक्ति भी हो रही है, नए वैकेंसी कब तक? पहले हम बता आ चुके हैं कि कैबिनेट में भी इसके रिगार्डिंग बहुत सारे चीजें हो चुकी है, नई नियमावली की मंजूरी मिल चुकी है, नियुक्ति किस प्रकार होगी वो सारी चीज की मंजूरी मिल चुकी है। चौदह हजार से ज्यादा इस बार जो है वैकेंसी होने वाला है टीजीटी में, और ये 2025 में प्रारंभ में ही देखिएगा इसके रिगार्डिंग जो है नोटिफिकेशन जो है आपका आएगा। तो जो छात्र तैयारी नहीं कर रहे हैं या फिर तैयारी प्रारंभ नहीं कर पाए अभी तक, तो जल्द से जल्द प्रारंभ कीजिए। वही आपका पेपर वन और पेपर टू दो पेपर के आधार पर एग्जाम होगा, जो पहले हम सिलेबस में डिस्कस कर चुके हैं। क्या बहुत सारे छात्र इसमें बोलते हैं कि सिलेबस चेंज होगा, तो बिल्कुल नहीं। जो भी नियमावली में सारी चीजें बताई गई थी सिलेबस के रिगार्डिंग नहीं बताई गई थी, जो पहले स्थितियां थी उसी के अनुरूप। जैसे पीजीटी का एग्जाम हुआ तो पहले जो स्थितियां थी उसी के अनुरूप नियमावली भी बना और फिर उसी के आधार पर एग्जाम भी हुआ। तो नियमावली में मतलब कि सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं हुआ था। क्लियर? तो आपको उसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है। सारा चीज हमने ये डिस्कस भी किया हुआ है। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी उसी प्रकार का है। तो जो छात्र टीजीटी हाई स्कूल के लिए क्लासेस अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं, जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। दिवाली स्पेशल अभी महा ऑफर चल रहा है, इसमें आप ज्वाइन करते हैं, आप पेपर वन या पेपर टू या फिर बोथ पेपर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको 40% आपको इसमें एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा। साथ ही इसमें जेट के जेट के लिए, नेट के लिए भी कंबाइंड बैच या सेपरेट बैच जो है ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें भी आप मिनिमम फीस पर आप सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। जो हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है इस पर आप कॉन्टेक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं, या ऐप के माध्यम से या फिर जो वेबसाइट है उसके माध्यम से। इसके अलावा जेटेट के लिए इसका भी अब एग्जाम डेट एक्सटेंड हो चुका है, जो अब जनवरी फरवरी के बाद एग्जाम होगा। तो नया बैच उसके लिए सेपरेट स्टार्ट हो रहा है, जिसमें कि आपका जीरो से लेकर हाई लेवल तक सारे चीजें सिलेबस को शामिल करते हुए ए टू जेड आपको पढ़ाया जाएगा। NOTES, टेस्ट, जो आपका classes record, live class, recording class, हर चीज आपको मिलेंगे। इसमें आप मिनिमम फीस पर आप सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। जो नंबर दिया हुआ है इस पर आप कॉन्टेक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं, कॉल या व्हाट्सअप करके। अब मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you everyone.